E. coli infection या इस्चेरिचिया कोलाई infection अगर आपकी जीआई ट्रैक्ट, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट को करता है तो इसमें किस तरीके के लक्षण आपको महसूस होंगे, ये infection आपको क्यों होता है और इसका होम्योपैथिक मेडिसिन से कैसे Treatment किया जा सकता है, इसकी टोटल जानकारी इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं हूं Dr. Ramdeo Lamoria, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। ई कोलाई या इस्चेरिचिया कोलाई एक कॉमन infection जिसको हम बोलते हैं, ये आपके यूरिनरी ट्रैक्ट में हो सकता है, आपके जीआई ट्रैक्ट में हो सकता है, यानी आपके स्टोमक से लेके आपके आंतों तक कहीं पे भी इसका infection हो सकता है। लेकिन देखा ये जाता है कि ये जो बैक्टीरिया है हमारी आंतों के अंदर नॉर्मली रहता है, ये हमें किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, ये इवन हमारे डाइजेशन के अंदर भी हेल्प करता है। लेकिन यही बैक्टीरिया कई बार पैथोजेनिक हो जाता है, हमें बीमारी पैदा करने लग जाता है। तो इसका कारण क्या है कि ये बैक्टीरिया एक टाइप्स ऑफ ग्रुप है, यानी ग्रुप का बैक्टीरिया, इसमें अलग-अलग तरीके के अलग-अलग टाइप्स के बैक्टीरिया होते हैं। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं कि वो तुरंत आपको सिम्टम्स महसूस करवा देते हैं, या कुछ बैक्टीरिया की वजह से आपको लंबे समय बाद में कुछ सिम्टम्स आते हैं। तो इसके टाइप्स होने की वजह से अलग-अलग तरीके के पेशेंट के अंदर अलग तरीके के लक्षण देखते हैं। तो किसी भी कारणवश अगर ये बैक्टीरिया जो पैथोजेनिक है आपके अंदर बीमारी पैदा कर सकता है, ई कोलाई का infection हो गया है, तो आपकी आंतों के अंदर समस्या पैदा कर देता है। आपकी आंतों के अंदर ये चिपक जाता है एक तरह से, वहाँ पर टॉक्सिन्स पैदा करता है, वहाँ पर घाव पैदा कर देता है, वहाँ स्वेलिंग पैदा करता है। उसकी वजह से आपको कई कई तरीके के सिम्टम्स महसूस होने लग जाते हैं। आपने देखा होगा कई बार आप बाहर जाते हैं, कहीं बाहर का खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, उसकी वजह से वो अगर खाना या पानी कंटामिनेटेड है, उस E. coli infection से कंटामिनेटेड है, तो आपको उसकी वजह से सिम्टम्स आने लग जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि आप कुछ खाया, थोड़ी देर बाद ही आपको सिम्टम्स महसूस होने लग जाते हैं, आपको उल्टी होने लग जाती है, आपको pet dard होकर दस्त लगने लग जाते हैं। लेकिन कई बार हम पाँच पाँच सात सात दिन दस दिन तक खाना पहले खाए होता है, उसका infection बाद में महसूस होता है कि हम दस दिन पहले कहीं यात्रा पे गए थे, कहीं बाहर खाना खाने गए थे, लेकिन आज हमें पेट में दिक्कत हो रही है। इसका कारण है इसके अलग-अलग टाइप्स के बैक्टीरिया का, क्योंकि ई कोलाई के अलग-अलग बैक्टीरिया का अलग-अलग तरीके का infection होता है। तो अगर आपको एक्यूट डायरिया है तो इसका मतलब आपको ई कोलाई की वजह से ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको लूज मोशन स्टार्ट हो जाते हैं या बुखार, हल्की बुखार आने लग जाती है। तो कॉमन जो सिम्टम्स होते हैं ये आपके डिपेंड करते हैं कि आपके बैक्टीरिया का स्ट्रेन किस तरीके का है और कब आपको infection हुआ है, क्योंकि इसका जो तीन से पाँच दिन के अंदर भी इसके इफेक्ट आ जाते हैं, कई बार पाँच से दस दिन तक भी इसके इफेक्ट नहीं आते हैं। तो इसके जो खास सिम्टम्स होते हैं E. coli infection की, अगर पेट के अंदर है, आपको जीआई ट्रैक्ट के अंदर है, तो इसमें क्या होता है कि आपके पेड़ों में दर्द होगा, आपके पेट में दर्द होगा, मरोड़ उठने लग जाएगी, इसके साथ में लूज मोशन, पानी जैसे दस्त महसूस होने लग जाते हैं, आपको आने लग जाते हैं। इसमें कई बार हल्का सा ब्लड या रेडिश कलर के सेल्स में आपको नज़र आती हैं, तो ये आपको E. coli infection की वजह से हो सकता है। बार बार पेट में दर्द होता है, बार बार आपको दस्त लगते हैं, इसके साथ में हल्की बुखार भी आपको आ सकती है। तो ये जो सिम्टम्स अगर हैं तो आपको हो सकता है आंतों का E. coli infection है।
अब ये infection आपको क्यों होता है, कैसे आप इससे बच सकते हैं, क्योंकि इसका जब पता होगा तभी आप बच पाएंगे कि इसका जो मेन रूट है infection का वो फीको ओरल रूट। ये ज़्यादातर हमारी आंतों में रहता है। आंतों की वजह से आपकी जो फीकल मैटर्स हैं, स्टूल वाले मैटर हैं, वो कहीं से भी आपके कंटामिनेटेड होके, चाहे सब्जियां हैं, फ्रूट्स है, आपका खान पान है, या कोई सरफेस आपकी कंटामिनेटेड हो गई, या कोई टॉयलेट सीट के माध्यम से आप इन्फेक्ट हो गए, उसकी वजह से ये infection आपकी बॉडी में आ गया, या हाथों की वजह से कैसे भी गया है। ये कंटामिनेटेड जो फूड्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, आपके बेवरेज जो भी पीने के आइटम्स होते हैं, उनकी वजह से आपकी बॉडी में एंटर कर जाता है और आपकी आंतों को इफेक्ट करता है। उसकी वजह से आपके ये सिम्टम्स डेवलप होते हैं। अगर आपको लग रहा है इस तरीके के लक्षण आपके अंदर हैं, आप चाहते हैं इसका जल्दी Treatment करना, तो होम्योपैथी कुछ ऐसी मेडिसिन जो आपकी इसमें मदद कर सकती है, उन मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। पहली मेडिसिन है मरकोर। अगर आपके पेट में मरोड़ जैसा दर्द हो रहा है, पेट में आपको दर्द के साथ में कई बार स्टूल लूज मोशन होने लग जाते हैं, लूज मोशन के अंदर भी कई बार हल्का हल्का ब्लड सा आपको दिखता है या ब्लीडिंग भी स्टार्ट हो जाती है, तो भी आप मरकोर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके थर्टी पावर को दो से तीन बूंद जीभ पे डालिएगा या आधा कप पानी में डाल के भी ले सकते हैं। सेकेंड जो खास मेडिसिन है कोलीबेसिलिनम, इसकी एक पर्टिकुलर मेडिसिन है जो ई कोलाई के लिए है। इसमें बहुत अच्छा एक्शन होता है। इसकी थर्टी पावर को भी आप दो से तीन बूंद जीभ डाल के ले सकते हैं। बार बार अगर आपको ये शिकायतें हो रही है तो आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि एक बार E. coli infection हो जाता है तो हो सकता है ये आपको बार बार परेशान करे, तो इससे बचने के लिए कोलीबेसिलिनम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये दो मेडिसिन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है अगर आपके सिम्टम इनसे मैच करते हैं। तो आपको ये E. coli infection या जीआई ट्रैक्ट से रिलेटेड जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नई नई जानकारी और वीडियोज़ के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।